गेहूँ के आटे की हम लोग कई तरीके की रेसिपी बनाते हैं। आज हम इसकी बहुत ही अमेजिंग और टेस्टी रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए नॉर्मल रोटी वाले आटे की रोटी बेल लेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा घी लगाकर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसके बाद बारीक कटा हुआ लहसुन जो है पूरी रोटी पर अच्छे से फैला देंगे। फिर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। इसकी जगह आप लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। धनिया पत्ते डालेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा डाल देंगे। अच्छे से हल्के हाथ से प्रेस करेंगे जिससे कि सारी चीज़ें जो है अच्छे से चिपक जाए। इसके बाद बीच से एक कट लगा देंगे और इसे ऐसे रोल कर लेंगे। अच्छे से हाथ से प्रेस करते हुए एक पेड़े जैसा बना लेंगे और इसे रोटी की तरह बेल लेंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता और चिली फ्लेक्स ऊपर से भी लगा देंगे जिससे कि देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। इसके बाद इसे बेल लेंगे और धीमी आंच पर दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। जैसे ही दोनों तरफ से अच्छे से पक जाएंगे हम थोड़ा सा घी लगा देंगे और दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसी लगी।